नमस्कार दोस्तों, stock market studies में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं फिर से आपके सामने कुछ इंपॉर्टेंट कंपनी के अपडेट शेयर करने वाला हूं। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा और अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिएगा। कंटिन्यूसली इन्फॉर्मेशन और अपडेट्स पाने के लिए चैनल के ऊपर बने रहिएगा। तो चलो देख लेते हैं कौन सा कौन सा कंपनी है इस वीडियो के अंदर। फर्स्ट जो कंपनी है जिसके बारे में चर्चा करूँ उसका नाम है महिंद्रा एंड महिंद्रा। देखिए महिंद्रा एंड महिंद्रा आप सभी जानते हैं एक टू व्हीलर और थ्री व्हीलर बनाने, बनाने वाला कंपनी है। सॉरी, एक टू व्हीलर और थ्री व्हीलर और उसके साथ साथ पैसेंजर व्हीकल्स बनाने वाला कंपनी है। तो P V S, C V S, tractor और साथ इस तरीके से अर्थ मूवर, तो जो जो बड़े से बड़े गाड़ी से लेकर टू व्हीलर्स तक कंपनी बनाते हैं। तो कंपनी का जो बिजनेस है वो अलग लेवल में ग्रोथ हुआ है कोविड के बाद। दो लाख बीस हज़ार करोड़ तक इसका मार्केट कैप बन चुके हैं और कंपनी लगातार हाई करते चले जा रहे हैं और पिछले दिनों में भी हाई किया था। सबसे पहले मैं चार्ट पैटर्न को दिखाऊंगा। देखिए कंपनी लाइफ टाइम हाई को अचीव कर रहा है, लाइफ टाइम हाई। देखिए बहुत बार इस कंपनी के ऊपर एंटी बना, फाइनली फिर से एक बार एक एंटी लेवल्स बन चुके हैं। ध्यान से इस चीज़ को देखना तभी आपको पता चलेगा। देखिए मैं आपको लाइव बना के दिखा रहा हूँ। अगर मैं इस लेवल्स को मार्किंग करूँ, इस लेवल को मार्किंग करूँ तो आप ध्यान से देखना यहाँ पे क्या बना, यहाँ पे एक शोल्डर बना, यहाँ पे एक शोल्डर बना, उसके बाद क्या बना, उसके बाद फिर से यहाँ पे एक हेड बना, तो शोल्डर के बाद हेड बना, उसके बाद फिर से यहाँ पे छोटा सा एक शोल्डर पैटर्न क्रिएट हुआ और फाइनली वो पैटर्न्स को ब्रेकआउट भी कंपनी कर चुके हैं। मतलब इस कैंडल ने ब्रेकआउट भी दिया है। अभी ब्रेकआउट होने के बाद इसका टारगेट कहाँ तक मैं लेने वाला हूँ, तो देखिए टारगेट किस तरीके से कैलकुलेशन किया जाता है। जो इसका रेंज है इस रेंज को मार्किंग कर लेना, उसके बाद इसी रेंज को ऊपर बिठा देना। तो मैं जरूर इस, इस जगह पे मैं एंट्री लेने वाला हूँ और एंट्री लेने के बाद टारगेट जो मेरा निकल कर है नौ परसेंट। तो यहाँ पे क्वेश्चन आएगा सर नौ परसेंट टारगेट के लिए क्या रिस्क लेना चाहिए। देखिए मैं obviously as a swing trading के बेसिस में मैं हमेशा नौ परसेंट नहीं, मुझे अगर पाँच परसेंट भी टारगेट मिले तो भी मैं ट्रेड ले लेता हूँ। अगर मुझे बेस्ट एंट्री लेवल मिले तो मैं उसके ऊपर जरूर कंटिन्यू करता हूँ। तो ये मेरा खुद का ट्रेड है तो इसलिए मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ और आपका क्या ओपिनियन है जरूर मुझे कमेंट्स करना और मैंने ट्रेड क्यों लिया वो सबसे पहले देखना बहुत जरूरी है। देखिए कंपनी का जो क्वार्टर रिजल्ट है वो देखेंगे, कंपनी का जो सेल्स है वो इस बार हाईएस्ट सेल्स देखने को मिला, आज तक की हाईएस्ट सेल्स है। एक्सपेंस को भी कंपनी कंट्रोल में रखे, उस बेसिस में कंपनी का नेट प्रॉफिट जो पिछले बार का नेट प्रॉफिट था इस बार भी same to same net profit हुआ और पिछले क्वार्टर की तुलना से इस बार भी कंपनी का प्रॉफिट ग्रोथ अच्छा देखने को मिला। तो इसका मतलब नेट जो प्रॉफिटेबिलिटी है वो भी पॉजिटिव है और साथ ही साथ सेल्स भी अच्छा खासा ग्रोथ हुआ, नेट प्रॉफिट भी अच्छा खासा ग्रोथ हुआ, सब कुछ बेस्ट तरीके से आपको देखने को मिला है और यही कारण की वजह से शेयर के ऊपर एक मैसिव जंप देखने को मिला। उसके साथ साथ आप और भी एक चीज़ देखेंगे कि कंपनीज के ऊपर जो इन्वेस्टर है वो देखेंगे तो म्यूचुअल फंड म्यूचुअल फंड वाले ने भी कंटिन्यू इस कंपनी के ऊपर होल्ड कर रहा है।
साथ ही साथ जो एफ एस है वो भी इस कंपनी के ऊपर कंटिन्यू कर रहा है। बाकी प्रोमोटर के पास भी अच्छा खासा होल्डिंग्स यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो प्रोमोटर से लेकर F S D S public हर किसी के पास होल्डिंग्स, होल्डिंग्स आपको देखने को मिल जाएगा। बाकी इस कंपनी के ऊपर जिस तरीके से पैटर्न्स क्रिएट हुआ है उस पैटर्न्स के बेसिस में मैं ऑब्वियसली कंटिन्यू करूंगा। बाकी आपके क्या ओपिनियन है जरूर मुझे कमेंट्स करके बताना। नेक्स्ट जो कंपनी है उसका नाम है जियो फाइनेंशियल सर्विसेज। देखिए इस कंपनी के ऊपर बहुत नीचे लेवल से मैंने एंट्री रखा हूँ और अभी भी मैं कुछ क्वांटिटी को ऑब्वियसली कंटिन्यू कर रहा हूँ और फिर से एक नया ट्रेड बन चुके हैं। वो ट्रेड किस इस तरीके से बने, देखिए पहले जो मेरे फर्स्ट एंट्री था वो इस ग्राउंड लेवल में था। मैं एक बार इसको डिलीट कर देता हूँ। हाँ देखिए यहाँ पे इस जगह पे एंट्री था क्योंकि एक रेंज बना था टॉप में, यहाँ पे फर्स्ट रेजिस्टेंस बना, उसके बाद एक्चुअली यहाँ पे रेजिस्टेंस वन बना, उसके बाद एक सपोर्ट बना मतलब एस वन बना, उसके बाद फिर से रेजिस्टेंस टू बना और फिर से यहाँ पे सपोर्ट टू बना और उसके बाद देखिए टारगेट अचीव हुआ और मतलब रेजिस्टेंस थ्री बना और उसके बाद देखिए एक पैटर्न क्रिएट हुआ, वो है कप विथ होने पैटर्न्स। तो कप विथ होने पैटर्न्स बनने के बाद यहाँ पे एक ब्रेकआउट हुआ था और देखिए रिटेस्ट किया और ब्रेकआउट कंफर्मेशन होने के बाद इस लेवल के ऊपर कंटिन्यू करे तो मैं जरूर कंटिन्यू करूंगा और मेरा जो टारगेट निकल कर रहा है करीबन बाईस परसेंट के आसपास। तो जो बाईस परसेंट का टारगेट है वो मैंने किस बेसिस में लिया वो जानना बहुत ज़रूरी है। देखिए जो बेसिस है इस कंपनी का वो अगर ध्यान से देखेंगे तो शेयर होल्डिंग पैटर्न्स में म्यूचुअल, अम, प्रोमोटर के पास 46% से 47% के आसपास होल्डिंग दिखेगा और जो म्यूचुअल फंड वाले हैं उसके पास 4.91% का होल्डिंग है और बाकी जो डीएस के पास, एफएस के पास होल्डिंग है वो 19% के आसपास है। और मज़ेदार बात क्या है आप जानते हैं, इस कंपनी के ऊपर अगर मैं डेटा को लास्ट, अ, मतलब अगस्त मंथ से देखूँ तो जो जो जिस जिस टाइम में कंपनी के ऊपर सेलिंग हुआ है वो उतना ज़्यादा हाई सेलिंग नहीं है। मतलब, बड़े-बड़े इन्वेस्टर जो इस कंपनी के ऊपर निवेश करके रखे हैं वो कंटिन्यू जर्नी करने के लिए तैयार है, इस कंपनी के ऊपर कंटिन्यू रहने के लिए वो तैयार है। तो इसीलिए कंपनी के ऊपर एक अच्छा खासा मोमेंटम जर्नी अपकमिंग टाइम्स में देखने को मिल सकता है। साथ ही साथ और एक पॉइंट्स मुझे बहुत बेस्ट लगा वही इसका रिजर्व भी बढ़ता हुआ देखने को मिले और बोरिंग्स एकदम ना के बराबर है। और, और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कंपनी का क्वार्टर रिजल्ट, जो पिछले सालों में जो था, सॉरी पिछले क्वार्टर्स में जो था ऑफ जून क्वार्टर में 414 करोड़, वो भी इसी बार भी सेम टू सेम कंपनी के सेल्स देखने को मिला। अभी कंपनी के एक्सपेंस कंट्रोल करने के बाद कंपनी का नेट प्रॉफिट 300 करोड़ से घट के 290 करोड़ के आसपास बना। मतलब कंपनी का प्रॉफिट ग्रोथ थोड़ा सा कम हुआ। क्यों? क्योंकि कंपनी का जो बिजनेस है उस बिजनेस से कंपनी का कोई इनकम नहीं हो रहा है, कंपनी का जो इंटरेस्ट है उससे इनकम हो रहा है। मतलब कंपनी जहाँ पे निवेश करके रखे हैं उससे कंपनी का प्रॉफिट हो रहा है। अगर मैं इसी चीज़ को यहाँ पे आपके साथ शेयर करूँ तो आपको पता चलेगा कि देखिए कंपनी का आर ओ सी आर ओ में कुछ ग्रोथ नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि कंपनी का बिजनेस अभी तक स्टार्ट ही नहीं हुआ तो ग्रोथ कहाँ से होगा। और डेप्थ एकदम जीरो है, मगर नेट प्रॉफिट देखिए कितना शानदार है, 75% के आसपास इसका एवरेजली नेट प्रॉफिट आपको देखने को मिलेगा। एक हाई लेवल में नेट प्रॉफिट को ग्रोथ होता देखने को मिले। बाकी इस कंपनी के ऊपर इंटरेस्ट इनकम जो है वो करीबन 65% कंपनी का इंटरेस्ट इनकम है। बाकी कंपनी का जो fees and fee and commission है उसके ऊपर 9%, 10% के आसपास बोल सकते हैं और अदर्स के ऊपर 24%। तो अलग लेवल के यहाँ पे कंपनी का जो ग्रोथ है वो यहाँ पे देखने को मिला है और 100% कंपनी का प्रॉफिट ग्रोथ भी बिजनेस जो है वो इंडिया में ही देखने को मिला है। तो सारे पॉइंट्स कंपनी को आगे बढ़ने के लिए तैयारी कर रहे हैं। बाकी आप इस कंपनी को क्या किस तरीके से देखते हैं जरूर मुझे कमेंट्स करके बताना। नेक्स्ट जो कंपनी उसका नाम है वेदांता, मतलब VEDL। तो VEDL के ऊपर सबसे पहले जो बात हमेशा मैं आपको बोलता रहता हूँ कि जो लोग सोच रहे हैं कि कंपनी के ऊपर डेप्ट जो डिविडेंड यील्ड है वो 37% के आसपास है। मतलब कंपनी के ऊपर अगर कोई व्यक्ति 1 लाख रुपया निवेश करके रखे हैं तो उसको इस साल में 37,900 का टोटल डिविडेंड मिला है। तो सोचिए 1 लाख के 37,900 आप सोच रहे थे, आप सोच रहे हैं कि मेरे 1 लाख रुपया एक लाख thirty seven thousand nine hundred बन चुके हैं। ऐसे बिल्कुल नहीं, कंपनी आप ही के पैसे से आप ही को BONUS दिया है, क्योंकि जो प्राइस है वो BONUS देने के बाद, इतने ज़्यादा BONUS देने के बाद वो एडजस्टेबल हो गया, मतलब एडजस्टमेंट यहाँ पे हो चुके हैं। तो कहने का मतलब है कि जो लोग सोच रहे हैं कि कंपनीज के ऊपर हम लोग निवेश करेंगे और निवेश करने के बाद आ, मुझे अच्छा खासा डिविडेंड मिलेगा क्योंकि कंपनी प्रॉफिट देना दे, कंपनी कितना प्रॉफिट है वो भी देख लीजिए, कंपनी का प्रॉफिट रेशियो उतना खास नहीं है। मान लेता हूँ तीन, तीन साल में पाँच पर, पंद्रह परसेंट, पाँच साल में दस पर, चौदह परसेंट और दस साल में चार परसेंट और करंट ईयर में ग्यारह परसेंट का लॉसेस। तो ये देखकर बहुत सारे लोग खुश भी हो जाएंगे। मगर देखिए कंपनी का सेल्स का ग्रोथ और प्रॉफिट का ग्रोथ दोनों में अंतर कितना है। बिग बिग लॉसेस देखने को मिला, बिग बिग नेगेटिव देखने को मिला। बाकी इस कंपनी के ऊपर सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है वो है क्वार्टरली रिजल्ट। देखेंगे सेल्स पिछले बार जितना सेल्स था इस बार भी उतना सेल हुआ। एक्सपेंस को कंपनी पेमेंट करने के बाद और साथ ही साथ इंटरेस्ट इनकम और सॉरी इंटरेस्ट उसके साथ साथ अदर्स इनकम सब कुछ को प्लस माइनस करने के बाद कंपनी का पिछले बार का जो सेल्स प्रॉफिट हुआ था 3000 करोड़ के आसपास, इस बार वो प्रॉफिट कम होकर हो चुके हैं 2800 करोड़ के आसपास। मतलब नेट प्रॉफिटेबिलिटी जो है वो कुछ घटता हुआ देखने को मिले। अच्छी बात यह है ये कंपनी पिछले क्वार्टर्स को यहाँ पे बीट कर पाए, ये कंपनी के लिए एक प्लस पॉइंट है। बाकी इस कंपनी के ऊपर आप नोटिस करेंगे तो कंपनी किस तरीके से परफॉर्मेंस किया, आप अगर देखेंगे तो वेदांता के ऊपर जो म्यूचुअल फंड ने क्या किया, कंटिन्यूसली म्यूचुअल फंड ने छोटा मोटा वन परसेंट के आसपास होल्डिंग रखे हैं और डी एफ एस ने क्या किया seven point seven four percent के आसपास होल्डिंग रखे हैं और प्रोमोटर के पास होल्डिंग्स कितना है 63%, उनमें से 100% प्लेजिंग है। तो ये सबसे बड़ा नेगेटिव पॉइंट है इस कंपनी के, क्योंकि प्लेजिंग रखना, रखने का मतलब है कंपनी का शेयर पूरा का पूरा किसी के पास गिरवी है और वो उस शेयर को गिरवी रखकर लोन उठाया है। कल जाकर मान के चले बिजनेस में कोई भी प्रॉब्लम्स आए, अगर सेल्स ठीक ठाक नहीं हुआ और प्रॉफिट मार्जिन नेगेटिव में चला गया और कंपनी इंटरेस्ट भी पेमेंट ना कर पाए टाइम टू टाइम, तो सोचिए कंपनी की जो प्लेजिंग है वो जिसके पास रखकर गिरवी उठाया है वो पैसा पूरा का पूरा उसके जेब, मतलब वो शेयर उसके जेब में चला जाएगा और वो खुद उस शेयर को बेचकर पैसा मार्केट से उठा लेंगे। तो एक नेगेटिव पॉइंट है किसी भी कंपनी के लिए। अभी चलो देख लेते हैं कंपनी के चार्ट पैटर्न क्या बता रहा है। देखिए मैंने आपको ये मेंशन किया कि कंपनी के ऊपर जिस तरीके से पैटर्न यहाँ पे क्रिएट हुआ, इस पैटर्न को ध्यान से देखेंगे तो देखिए एक रेंज यहाँ पे क्रिएट हुआ। कोविड के टाइम में जो रेंज था उसके बाद देखिए ऊपर गया, उसके बाद धीरे धीरे करके नीचे भी आए। तो देखिए स्ट्रांगली जो इसका रेजिस्टेंस और सपोर्ट है वो आपको क्लियर कट दिखने को मिल जाएगा। यहाँ पे देखिए कंपनी ने सपोर्ट क्रिएट किया, ऊपर गया, और मैं आपको पहले भी बोल चुका हूँ यहाँ पे देखिए कुछ टाइम भी था, इसका मतलब ये लेवल कंपनी के लिए एक स्ट्रांगली रेजिस्टेंस बन जाएगा। तो यही लेवल को वो टेस्ट किया है, यही लेवल को वो टेस्ट किया है, इसका मतलब यहाँ पे टेस्ट करने के बाद फिर से वो नीचे आने का कोशिश करेंगे। अगर नीचे आए तो इसका जो सपोर्ट है इस लेवल को वो रिटेस्ट करेगा। तो मैं इंतजार करूंगा अगर यहाँ पे कुछ cup with hammer patterns create करे तो कुछ डिसीजन बन सकता है। उसके बाद अगर ब्रेकआउट करे तो रेंज को भी ब्रेकआउट हो जाएगा, उसके साथ साथ एक पॉजिटिव मोमेंटम भी देखने को मिल जाएगा। तो बाकी आप इस कंपनी के ऊपर किस तरीके से राय रखते हैं जरूर मुझे कमेंट्स करके बताना। नेक्स्ट जो कंपनी है उसका नाम है eastern logic sorry Logica info limited. तो एक 400 करोड़ का कंपनी है, छोटा सा कंपनी है, फिर भी कंपनी के ऊपर एक बहुत बड़ा अपडेट है, वो है BONUS का। हर एक के बदले कंपनी आपको 5 शेयर देने वाला है। इसको देखकर खुश मत हो जाना, क्योंकि कंपनी के ऊपर इस तरीके से BONUS मिलने का मतलब है कंपनी के ऊपर एक प्रेशराइज बनता हुआ देखने को मिले। आ, मतलब सॉरी इस तरीके से BONUS मिलने का मतलब है कंपनी इसके ऊपर आपको सोच समझ कर काम करना पड़ेगा। मतलब कंपनी देखिए एक टाइम इसका प्राइस था सिर्फ 212 रुपीज़ के आसपास, आज कितना चला है 1400 के आसपास। इसको देखकर लोग बहुत खुश हो जाएंगे कि कम मुझे अच्छा खासा BONUS मिल जाएगा। तो प्लीज़ एक बार रिसर्च करके काम करिए, क्योंकि आ, ये सारे जो कंपनीज है वो हाई रिस्क की कंपनी होते हैं। तो मैं कोई आपको यहाँ पे BONUS स्प्लिट के कारण मुझे कोई भी आपको रिकमेंडेशन नहीं करना है कि मैं आपको रिकमेंडेशन कर रहा हूँ, मेरे तरफ से कोई भी रिकमेंडेशन नहीं है। अगर बाय सेल करना है तो आपके ओपिनियन के हिसाब से करिए, क्योंकि मेरे तरफ से सारे इन्फॉर्मेशन आपको एजुकेशन पर्पस में शेयर किया गया है। तो प्लीज़ ध्यान देना सारी चीज़ों के ऊपर, उसके बाद काम करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।